नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका Farmer Oaks के YouTube एड़िकिस्ने जेनल में आज की इडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे PCOD के दवायों के बारे में तो हम जानेंगे ये बीमारी के बारे में डिटेल में कि ये होने के रीजन्स होगे रखया है होता क्या है ये बीमारी के अंदर फिर उसके symptoms हो गिरा क्या होता है कैसे उसका diagnosis हो सकता है कैसे उसका निदान हो सकता है तो detail में जानेंगे आज के lecture में और सीखेंगे PCOD की दवायों के बार में तो हम सबसे पहले cover करेंगे कि PCOD क्या है या फिर PCOS क्या है symptoms क्या होते है कौन से reason से ये problem हो सकती है उसका diagnosis यानि की निदान कैसे हो सकता है treatment के option क्या है और कौन से अलग-अलग medicines use होती है इसको ठीक करने के लिए तो detail में जानते हैं आज के lecture में तो ऐसे समझे कि आपको detail में सिखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में उनकी दवायों के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं फार्म और उक्स के अब उपर तो ये course को join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी तो बाते हैं topic पे और समझते हैं PCOD की दवायों के बारे में तो सबसे पहले बीमारी के बारे में जान लेते हैं तो PCOD actual में है क्या तो ये जो है वो महिलाव के अंदर उनके hormones के related एक बुमारी है कि जो reproductive age के अंदर जो महिलाई होती है women's होती है उनको होने वाली ये problem है especially जो hormones related बीमारी उसको कहा जाता है कि जो hormones के अंदर जो changes होते है उसके करण होने वाला ये problem है तो उसके अंदर होता क्या है कि जो ovary होती है उसके अंदर multiple cysts जो है वो develop होते है कि यहाप जो आप diagram में देख रहे है कि एक तरल पदार से बरी ये थेली देख रहे है ये दूसरी वाले ये तीसरी ये चौत ही है ऐसे multiple cysts जो है वो ovary होती है फिर यहाप ये diagram में देखोगे तो भी आपको पता चलेगा कि ये multiple आपको immature follicles देखने को मिलते हैं आपके जाके cysts के अंदर convert होते है और उनकी size भी दिरे-दिरे बढ़ने लगती है और यही cysts जो बनती है और एक से ज़्यादा जब बन जाती तो उसको हम कहते है multiple cysts और multiple cysts को हम दूसरी वर्स में polycystic कहते हैं और ये ovary के अंदर develop होती है इसके करण हम उसको polycystic ovary कहते हैं और उसके करण जो बिमारी होती है उसको हम polycystic ovary indices कहते हैं तो उसके दो अलग-अलग नाम है PCOD and PCOS तो ये जो है वो common है मेलाओ के अंदर कि 5-10% जो मेलाओ होती है वो affect होती है worldwide और 12 से जो पैतालिसियर्ज के जो age होती है reproductive age उनमें ये बिमारी जो है वो उनके अंदर देखने को मिलती है तो PCOS का जब full form होता है वो बनता है polycystic ovary syndrome और PCOD जो है उसका full form बनता है polycystic ovary disease पर दोनों same है या अलग-अलग है तो उसका answer ये है कि दोनों same नहीं है दोनों में काफी जो है वो difference है तो यहाप यह उसका एक difference अच्छे से समझ लो आपको पता चलेगा तो PCOD क्या है तो उसके अंदर क्या होता है कि जो cyst बनती है वो काफी कम होती है lace cyst होती है जबकि आप यहाँ पे देखोगे तो 10 से ज़्यादा cyst जे वो देखने को मिलती है polycystic ovarian syndrome के अंदर फिर ये condition जे वो reverse नहीं की जा सकती जबकि PCOD के condition जे वो हम reverse कर सकते है दवायो वगरा को यूज करके proper जो medication therapy होती है उसको यूज करके वो therapy को proper follow करके उसको reverse किया जा सकता है जबकि PCOS के अंदर reverse करने के options बहुत ही कम रहते है और उसके current fertility के issues बनते हैं और ये जो है वो PCOD fertility को असर ज़्यादा तर नहीं करता तो ये difference है दोनों के बीच में तो आगे हम समझते हैं symptoms के बारे में कि PCOD की सरुआत कहा से होती है तो उसका सरुआत होता है acne यानि के pimples से तो जब आपकी reproductive age होती है या फिर कोई भी age में होते है तो सरुआत होती है pimples से और आप कई बार ऐसा समझते हैं कि कोई skin disease विगर होती है आप dermatologist को consult करते हैं पर वहाँ से भी आपको ठीक नहीं होता तो बार बार ये pimples होते रहते हैं acne होते है तो ज़रूरी रहता है कि आप जे वो gynecologist को consult करें और वो आपका proper diagnosis करते हैं तो सबसे पहले इस तरह से skin के उपर acne या फिर pimples develop होना सुरू होते हैं फिर आपके जाके क्या होता है कि आपके skin जो है वो oily होने लगती है और oily skin के करण भी कई बार आपके चेहरेगवे pimples होते हैं उनके दाग वगेरा पड़ जाते हैं दाग दब्बे देखने को मिलते हैं फिर तीसरा symptom हम देखे तो आपका mood जो है वो change होते रहता है mood swings जैसे होने लगते है anxiety or depression जैसा भी कई बार जो PCO Day के जो patient होते हैं वो feel करते हैं 14 symptoms हम देखे तो जब आपका hormonal test किया जाता है तो उसमें पता चलता है कि आपके body के अंदर testosterone की मात्रा जो हो काफी ज़्यादा है कि जो normal होती है 9 से लेकर 55 जितनी होती है nanogram per deciliter unit के अंदर पर इसकी मात्रा जो हो सेरे में बढ़ दे कि जिसको androgen hormone भी कहा जाता है फिर पाचवा हम देखे तो आपका weight gain जो होने लगता है दिरी दिरी आपका वजन बढ़ने लगता है कि जिसको हम कहते है weight gain होना weight increase होना फिर इसके करण obesity भी देखने को मिलती है और especially central obesity यहाँ पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है कि जो आपका body का जो central portion है वहाँ पर जो fat जमा होने लगता है और एक central obesity का भी एक symptom यहाँ पर देखने को मिलता है फिर patient को जो जो fatigue जैसा फिल होता है weakness जैसा फिल होता है और यह जो cycle है वो 20 days या फिर 45 days का हो जाता है कि कई बार periods काफी जल्दी हा जाता है 20 days के cycle के अंदर और कई बार 45 days होते है तब तक आपके periods जो वो start नहीं होते है फिर उसी तरह से period में सो जाना यह भी एक symptom develop होता है आपके periods काफी ज़्यादा delay होते है आपके और periods में आप एक और जिस नाटिस करो तो bleeding जो वो बहुत ही कम होती है कि जिसको हम कहते है कि very light periods तो यह भी एक develop होता है symptom PCUD के दोरान 11 symptoms हम देखे तो excessive body hairs जो वो देखने को मिलते है चाहरे क्योंग आसपास भी आप देखो तो facial hair growth जो वो देखने मिलते कि यह जो lips से आपके उसके उपर के side hair growth होती है as well as जो यह chicks का जो portion है वहाँ पेपी कि जिसको हम कहते है facial hair growth होना फिर sex drive जो आपके काफी ज़्यदा कम हो जाते कि जिसको हम कहते है कि libido जो है वो आपका decrease होने लगता है उसके लाब 14 वाला जो symptom हम देखे तो वो है ovarian cyst बनना कि एक ovarian polycystic है तो साथ उसाथ दूसरी ovarian में भी इस तरह से cyst बना सुरू हो जाते हैं या फिर दोनों ovarian के अंदर दोनों ovarian cyst के अंदर cyst बनते हैं दोनों ovarian polycystic के अंदर होने लगती है फिर पूरुसों के तरह जो है वो baldness जो है आपके अंदर देखने को मिलते हैं कि जो scalp का जो बाग होता है वहां से hair fall होना जो हो सुरू होते हैं फिर अगर आप pregnancy कर रहा है married है तो pregnancy conceive करने में जो हो काफी difficulty आदी है और infertility related कई बार issues जो हो देखने को मिलते हैं PCOD के बेसेंट के अंदर तो काफी difficulty होती है आपको pregnancy conceive करने में फिर अब समझते हैं अच्छे से उसके reasons के बारे में तो पहला reason यह बनता है hormonal imbalance कि आपके सरीर के अंदर जो hormones होते हैं sex hormones होते हैं उनकी related problem होता है फिर दूसरे जो hormones होते हैं के उनमें भी जब imbalance हो जाता है तो उसके करन भी PCOD का problem हो जाता है फिर ovalution आपका अच्छे से नहीं हो पाता कि जो proper जो menstrual cycle होता है उसके दुरान properly एक ovalution होना चाहिए पर वो अच्छे से नहीं होता तो उसके करन भी यह polycystic ovarian disease का problem हो सकता है फिर आपके सेरेर के अंदर insulin का resistance develop हो गा है तो यह भी एक reason बनता है बिकोज आप देखो कि insulin resistance के करन multiple problems होते हैं तो उसमें एक problem है यह PCOS and type 2 diabetes उसके लाव भी आप बहुत सारी यह problems देख रहे हैं तो यहापे जो problem है PCOD यह PCOS तो वह भी हो सकता है आपके सेरेर के अंदर अगर insulin का resistance है फिर अगर आप पानी बहुत ज्यादा कम पीते हैं तो भी यह problem हो सकता है बिकोज जो हमारी lifestyle होती है इसके कई बार हम बोल जाते है पानी पीना तो आपको यह खास द्यान रखना चाहिए कि पानी जो आपको अच्छे से पीना है दिन में अटलिस तीन लीटर पानी आपको पर डे जो पीना चाहिए कि जिससे इस तरह के problems ना हो फिर पांच वे एक reason बनता है swelling होना आपके ovaries के अंदर या फिर आपके pelvic reason के अंदर है कि यह आप आप देख सकते कि यह ovary के अंदर सुजन है calopian tube के अंदर सुजन है uterus जो होती है वहाँ पी सुजन है तो यह भी एक reason बनता है polycystic ovarian disease के लिए फिर छटा reason रहता है family history या फिर genetics जो रहता है कि अगर mother को यह problem था तो आगे जाके उनके बच्चों को भी यह problem हो सकते कि अगर वो baby girl है तो यह भी एक reason बनता है PCOD के लिए फिर 7 वा reason हम देखी आपे तो वह है hypothyroidism कि जो thyroid gland के जो hormones होते है वो अच्छे से समझे कि secret नहीं होते है कम मातरा में secret होते है तो भी यह problem जो हो सकती है फिर lifestyle related factors हम देखे तो आपकी lifestyle इस तरह से है कि जिसमें exercise बहुत ही कम है ऐसी आप lifestyle जी रहे तो भी यह problem हो सकते है जैसे कि diet के अंदर आप काफी ज़्यादा fast food ले कि किसी भी दरह का stress है कि चाहिए आप का job place की related stress है personal life की related stress है या फिर किसी भी दरह का stress है life के अंदर तो भी एक problem हो से because stress के करण hormonal imbalance होता है और hormonal imbalance के करण ये PCOD का problem आपको हो सकता है 11 वा symptoms हम रीजन यहाँ पे हम देखे तो आपको जे वो अच्छे से नीद नहीं आती कि loss of sleep या फिर medical terms के अंदर हम इसको insomnia कहते है कि यहाँ पे आप देख रहे है कि 4 बज़े फिर भी patient को जे वो नीद नहीं आ पेशन के medical history चेक की जाती है सेकंड जो फीजिकल अपियरंस है होर्मोनल ऐसे टेस्टेस्ट का टेस्ट किया जाता है और ultrasound scan से हम उसका reason पता कर सकते हैं तो सबसे पहले समझे medical history के बारे में तो reason find करने के लिए patient का counseling करना अच्छे से जरूरी है कि 10-15 मिनिट आप उससे अच् symptoms वगरा discuss किये उनमें से कोई भी symptoms जो पेशन को देखने को मिल रहा है तो उससे अब हम confirm गर सकते कि सायद उनको PCD हो सकता है और आगे दूसरे टेस्ट किया जा सकता है जैसे कि हॉर्मोनल ऐसे किया जाता है कि जिसके इंदर अलग-अलग hormones जैसे कि FSH हॉर्मोन है LH है प्रापर डाइगनोसिस कर सकते हैं और कौन से हॉर्मोन का लेवल ज्यादा है कम है उसके according to आगे medicines जो है वो स्टार्ट की जा सकती है चौथा है यहाँ पे जरूरी टेस्ट हो है टेस्ट टेस्ट का टेस्ट कि जिसका नॉर्मल लेवल होता है नाइन से लेकर 55 नैनो ग्राम पर डेसलीटर कि उसकी मातरा समझे के काफी ज्यादा इंक्रीज हुई है तुस वक्त भी कंफर्म हो सकता है कि पेशन को पीसी ओडी जो हो सकता है और लास में अल्ट्रासाउंड स्कैन करवाना बहुत ही जरूरी है बिकास उससे प्रॉपर बता चलता है कि ओवेरीज जो है उनके अंदर किस तरह से सीस्ट जो बन रही है कितनी सीस्ट वगेरा बनी हुई है तो आपको प्रॉपर अल्ट्रासाउंड स्कैन कराना जरूर पड़ता है अब बात करते हैं और ट्रीटमेंट के तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले जरूरी है कि स्ट्रेस को कम करना तो स्ट करने भी आपका stress वगरा कम होता है तो आपको stress सबसे पहले manage करना है और उसके लिए yoga or meditation सबसे अच्छे option बनते हैं second हम देखे तो lifestyle को change करना यहाँ पर काफी जरूरी बनता है कि आप अच्छे healthy diet लो 8 गंटे के आपको proper नेंद लेनी चाहिए फिर आप exercise वगरा भी प्रॉपर करते हैं diet अच्छे से लेते हैं तो भी आपका यह problem solve हो सकता है फिर जरूरी है कि आपका weight reduce करना के अगर आपका weight increase हो गया है PCOD के करन तो जरूरत है कि आपका weight जो अच्छे से manage किया जाए body weight को जो वो कम करना जरूरी है तो ये खास आपको करना चाहिए चौथा हम देखे तो cinnamon water आपको लेना है कि दिन में एक बार जो वो cinnamon water की जैसे हम चाय बनाते हैं उसी तरह से आपको जो cinnamon होता है उसका powder बना लेना होता है उसको पानी में बलना होता है और उसके बाद जो उस बले रहे है ले रहे पर साथ में ये cinnamon water जो वो जरूर से लेना चाहिए फिर पांचवा option यहाँ पर बनता है कि आपकी body को detox करना भी जरूर रहता है तो इसके लिए आप green tea वगरा ले सकते हैं जिससे weight भी manage करने में weight को भी loss करने में काफी ज़्यदा मदद रहती है तो आप green बनता है birth control pills का कि जिसको estrogen या फिर progesterone therapy के अंदर include किया जाता है कि यह जो hormones होते हैं उनका imbalance से आपके शेरीर के अंदर तो उसको फिर से normalize करने के लिए आपके gynecologist जो आपको prescribe करते है birth control pill फिर second option बनता है या फिर metformin का because insulin का resistance काई बार होता है इस तरह patients के अंदर और metformin ज disease को ठीक करने के लिए तो उसके tablet जो आपको gynecologist prescribe करते हैं कि एक tablet जो आप दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार यूज़ करते हैं कि यूजली जो 500 mg के sustain release tablet आते हैं उसको prescribe की जाते है PCOD के अंदर और यूजली दिन में एक या फिर दिन में दो tablet जो लेना होता है और ख क्लोमिफिन साइट्रेट का कि वो भी सेम एक tablet दिन में एक बार या फिर दो बार जो ली जाती है और उसके जो tablets होते हैं यहाप आप देख सकते एक marketed formulation की जिसको Serum Institute of India जो यह वो manufacture करती है क्लोमिफिन साइट्रेट के यह tablets फिर आगे वह option एक बनता है लेटरोजल का कि यहाप फिर 2.5 mg के यह जो tablets available है तो यह जो आपको gynecologist prescribe करते हैं कि जिसका dose रेधा खासकर एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो पेसेंट यूज़ करते हैं आगे पांच वो option बनता है क्या बर गुलिंग है कि अगर prolactin की मात्रा सेरिर में काफी जादा है और उसके क एक ही tablet लेती होती है पर week तुसके करन देखो यह packing के अंदर भी सिर्फ चार ही tablet आपको दी गई है और एक tablet जो है वो एक week के इस तरह से चार week के चार tablets जो है वो दी जादी है और फिर आगे फिर से second course continue करना ही है वो आपके gynecologist टेस्ट विगरे करने के बाद डिसाइड करते हैं चठा option हम देखे homeopathic medicines के अंदर तो यहां पे ovarian cyst drops देख रहे हैं A90 करके तो यह drops को लेना कैसे वो में आपको समझाता है तो सबसे पहले क्या करना है आपको 50 drops लेने होते हैं half cup जितने पानी के अंदर और दिन में 4 बार उसको लेना होता है 4 दिनों के लिए जब आपके treatment start होते हैं तो पहले चार दिन जो है वो चार दिनों के लिए आपको 50 जितने drops लेने हैं दिन में 4 बार और वो चार दिन जैसे complete होते हैं पांचवा दिन आता हैं तो उसके बाद आपको drops कर देने हैं 50 के बज़ए आपको 30 drops लेने हैं सेम half cup जितने पानी के अंदर और वो जो होता है है शात वह अप्षन यहां भी बनता है SBL के अंदर के ओविरिम धर्टी शीयेच करके यह जो ड्रॉप आते हैं तो यह ड्रॉप कैसे लेने हैं वह मैं आपको वधात हो तो यहाँ पर देखो कि आपको क्या करना है कि पांच जितने ड्रॉप लेने हैं हाप वा ओप्सन हम देखिए तो M2 टॉन सीरप का कि यह जो चरक फार्मा जो है हर्बल आयरुविदिक कंपनी है उसका यह काफी एक पॉप्पिलर प्रोड़क्ट है M2 टॉन सीरप तो वह भी आप ले सकते हैं कि पांच या दस एमेल जितना दिन में दो बार जो पेसंट ले सकता ह हैं दस वह ओप्सन बनता है हिमालिया के अंदर कि हिमालिया इवी केर करके सीरप आती है वो भी काफी यूसपुल सा भी दोती है आयरुविदिक रैमेडी है यह आपके लिए PCOD को ट्रीट करने के लिए और अगर आप उसका सीरप नहीं ले पाते हैं तो सेम उसके अप्सन्स अविलेबल है टाबलेट्स में इवी केर फॉर्ट करके टाबलेट्स आते हैं कि जो आप स्विसली एक टाबलेट जो दिन में दो बार जो पेसेंट ले सकता है और उसी में दूसरा उप्सन बनता है हेमालिया इवी केर क्याप्सुल्स का कि जो 30 क्याप्सुल्स से ठीक नहीं होता, फिर आपके पास आक्त्री options बनता है, surgery का, तो जो surgery की जाती है, उसका नाम बनता है laparoscopic ovarian drilling की जिसको SWOT में LOD कहा जाता है, तो ये perform किया जाता है, last में किया कर medicine से भी आपका PCOD ठीक नहीं होता, तो last में ये options को select किया जा सकता है, तो ऐसे ही संज़ें के आपको detail में सिखना है, अलग-अलग दवायो के बारे में, बिमारयो के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं, तो ये course को join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं, link आपको description box में मिल जाएगी, so good luck and all the best.